ओम गणेशाय नमः। जून के महीने में पुष्य नक्षत्र की जो शुरुआत हो रही है वो 9 जून की रात्रि को 8:20 पर होगी और इसका समापन 10 जून की रात को 9:40 पे होगा। रवि पुष्य नक्षत्र जो है इसमें खरीदारी की जाती है और नाम जप किया जाता है और खरीदारी के लिए 9 जून की रात 8:20 के बाद का समय सबसे ही अच्छा बताया जा रहा है। देखिए, इस साल जो है रवि पुष्य नक्षत्र जो है ये 2-3 बार आ रहा है, इसके बारे में आपको बता देती हूँ। एक तो ये 9 जून 2024 को 8:20 से लग रहा है, जो कि 10 जून 2024 के सुबह 5:23 तक रहेगा। दूसरा ये योग लग रहा है 7 जुलाई को और रविवार का दिन पड़ रहा है और ये है 5:29 से लेकर 8 जुलाई के 2024 के सुबह 5:30 तक। 4 अगस्त को लग रहा है। उसके बाद ये भी रविवार का दिन आ रहा है और ये 4 अगस्त 2024 के सुबह 5:44 से लेकर 4 अगस्त के दोपहर 1:26 तक रहेगा। देखिए, वैदिक शास्त्रों के अनुसार रवि पुष्य नक्षत्र जो होता है ये बहुत ही शुभ नक्षत्र होता है। वह नक्षत्र जो जीवन में स्थिरता और अमरता लेके आए। रवि पुष्य नक्षत्र के स्वामी ग्रह शनि होते हैं। इस ग्रह की प्रकृति जो है गुरु ग्रह की तरह ही होती है। इसी के कारण यह योग सुख, समृद्धि, यश और सफलता को देने वाला है। देखिए, इसके बीच हम क्या क्या कर सकते हैं वो भी जान लेते हैं। मांगलिक कार्य कोई भी शुरू करना हो तो आप शुरू कर सकते हैं। अन्य योगों के अलावा रवि पुष्य योग सभी शुभ कार्यों को करने की अनुमति देता है। इसीलिए ऐसी गतिविधियों के बारे में जानें जो कि ग्रह संयोजन के दौरान विशेष महत्व रखती हैं, जैसे कि सोना और अन्य कीमती धातुएं खरीदना। इस दिन सोना, चांदी और अन्य धातुओं की खरीदारी के लिए ये उपयुक्त समय माना गया है। ऐसा माना जाता है कि इस अवधि के दौरान इन वस्तुओं में निवेश करने से समृद्धि और धन की प्राप्ति होती है। वाहन ज़रूर आप खरीद सकते हैं। यदि आपको लालसा है कि वाहन आपने खरीदना है तो इस टाइम पे आप वाहन भी खरीद सकते हैं, चाहे वह कार हो, मोटरसाइकिल हो, परिवहन का कोई अन्य साधन हो। ऐसा माना जाता है कि इस अवधि के दौरान खरीदारी करने से सौभाग्य और आगे की यात्रा सुगम हो जाती है। देखिए, अनुष्ठान और प्रसाद जो है, जैसे कि गायों को गुड़ खिलाना बहुत ही अच्छी प्रथा मानी गई है इस दिन की, जो इन कोमल प्राणियों उनके प्रति आभार प्रकट करता है, इससे भी उनको आशीर्वाद मिलता है। और इस अवधि के दौरान मंदिरों में दीपक जलाना बेहद ही शुभ माना जाता है।
देखिए, कहा यह भी जाता है कि रवि पुष्य योग में सभी मांगलिक कार्य करना शुभ होता है, लेकिन रवि पुष्य योग में विवाह नहीं कर सकते। इस समय सोना खरीदना, प्रॉपर्टी और वाहन आदि की खरीदारी भी शुद्ध होती है और बहुत ही शुभ मानी जाती है। रवि पुष्य योग में गाय माता को गुड़ खिलाना, मंदिर में दीपक जलाना अत्यंत ही लाभकारी होता है। इस चीज़ का आपको ख्याल रखना चाहिए। यदि आपके पास संपत्ति या फिर रियल एस्टेट में निवेश करने का प्लान है तो भी इस योग में आप आगे बढ़ने का ये सही समय माना गया है। और इस योग के दौरान ग्रहों की ऊर्जा जो है संपत्ति से संबंधित बिजनेस के लिए भी अनुकूल मानी जाती है। राधे राधे।